What's up guys? Welcome back to GrandAcad's special Class 12 English animated video series. आज हम कवर करने वाले हैं Class 12 English की विस्टास बुक का chapter on the face of it. ये चैप्टर सूजन हिल ने लिखा है। आप इस वीडियो को जरूर एंड तक देखिएगा because animated summary के बाद GrandAcad आपको इस चैप्टर के सारे इंपॉर्टेंट keywords, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और notes प्रोवाइड करेगा। ये प्ले मिस्टर लैम्ब एक ओल्ड मैन और डेरी एक यंग बॉय की फ्रेंडशिप के बारे में है। डेरी का फेस जला हुआ होता है और मिस्टर लैम्ब की एक लेग नहीं होती। वो दोनों स्पेशली एबल्ड होते हैं, जिसकी वजह से वो दोनों मजाक के शिकार और लोनली होते हैं। लेकिन डेरी और मिस्टर लैम्ब के एटीट्यूड लाइफ के प्रति काफी अलग थे। मिस्टर लैम्ब बहुत पॉजिटिव थे और डेरी बहुत नेगेटिव था। मिस्टर लैम्ब डेरी को लाइफ को एक्सेप्ट करना सिखाते हैं और बिटरनेस छोड़ के जिंदगी को ऑप्टिमिज्म के साथ जीना सिखाते हैं। So without wasting any more time, let's move on to the GrandAcad special animated summary. Derry एक 14 साल का लड़का वॉल के ऊपर क्लाइंब कर कर मिस्टर लैम्ब के गार्डन के अंदर पहुंच जाता है। वो धीरे धीरे और काफी कॉशियसली वॉक कर रहा था क्योंकि उसे लगा कि कोई घर में नहीं है। लेकिन फिर वो मिस्टर लैम्ब की आवाज सुन के स्टार्टल यानी शॉक हो जाता है। मिस्टर लैम्ब फिर डेरी को कहते हैं कि वो क्रैब एप्पल्स जो ट्री से नीचे गिर गए हैं उन पे पैर रखकर फिसल ना जाए। डेरी फिर मिस्टर लैम्ब को एक्सप्लेन करने की कोशिश करता है कि वो ऐसे उनके घर में स्नीक कर कर घुसना नहीं चाहता था। उसे लगा था कि उनका घर खाली है और उधर कोई भी नहीं है। वो ये सब बहुत स्केयर्ड फील करते हुए बोल रहा था। मिस्टर लैम्ब ने उसके फियर्स को कम करने के एफर्ट में बोला कि वो हाउस एम्प्टी ही तो है क्योंकि वो खुद अभी गार्डन में है। मिस्टर लैम्ब ने डेरी को बोला कि उसे किसी चीज से डरने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि उनके घर के दरवाजे सबके लिए हमेशा खुले हैं। जब मिस्टर लैम्ब डेरी को बोलते हैं कि उसे किसी चीज से डरने की जरूरत नहीं है, डेरी मिस्टर लैम्ब को बोलता है कि वो किसी से नहीं डरता लेकिन लोग उससे डरते हैं। डेरी कहता है कि वो कोई पुअर बॉय नहीं है। डेरी ने बोला कि वो खुद से डरता है क्योंकि उसके फेस की एक साइड जली हुई थी क्योंकि उसके ऊपर एसिड गिर गया था। डेरी गुस्सा हो गया क्योंकि उसे लगा कि मिस्टर लैम्ब उसे पिटी दिखा रहे हैं। मिस्टर लैम्ब ने इस बात को देखकर टॉपिक चेंज कर दिया। मिस्टर लैम्ब ने बोला कि वो क्रैब एप्पल से जेली बनाने जा रहे हैं, लेकिन उसको सुनकर डेरी और गुस्सा हो गया। उसने मिस्टर लैम्ब को बोला कि उन्होंने सब्जेक्ट इसलिए चेंज करा है क्योंकि बाकी सारे लोगों की तरह मिस्टर लैम्ब खुद डेरी के फेस से डरते हैं। डेरी ने फिर कहा कि लोग उसकी तरफ सिंपैथी दिखाने का नाटक करते हैं लेकिन सच्चाई में वो उसको अगली समझते हैं।
मिस्टर लैम ने डेरी को इसके बारे में और बताने के लिए बोला, लेकिन डेरी अपसेट हो चुका था। मिस्टर लैम ने कहा कि शायद डेरी का फेस किसी फायर में जल गया होगा। डेरी ने इस बात पर मिस्टर लैम को बोला कि उसका फेस एसिड की वजह से जला है। डेरी इसको डिस्क्राइब करते हुए बोलता है, it ate my face up, it ate me up. Derry Mister Lamb की इस मैटर पे इनडिफरेंस देखकर उनसे पूछता है कि वो इस बात में इंटरेस्टेड हैं कि नहीं। मिस्टर लैम कहते हैं कि ऐसा दुनिया में कुछ भी नहीं है जो उन्हें इंटरेस्ट ना करे। वो डेरी से पूछते हैं कि ऐसा क्यों है कि एक प्लांट को हम वीड बोलते हैं और एक प्लांट को हम फ्लावर बोलते हैं। मिस्टर लैम को इन दोनों में कोई डिफरेंस नहीं दिखती, क्योंकि उनके लिए सब लाइफ है। वो लाइफ के सारे फॉर्म्स को अप्रिशिएट करने में बिलीव करते हैं। मिस्टर लैम डेरी को बोलते हैं कि उनकी एक लेग वॉर में ब्लो ऑफ हो गई थी, यानी ब्लास्ट की वजह से अलग हो चुकी थी। पर यह बात इतनी इंपॉर्टेंट नहीं थी। जब भी वो बाहर जाते हैं, कई बच्चे उन्हें लेमी लैम बोलते हैं, लेकिन ये उन्हें बॉदर नहीं करता। उनको लगता है कि ये नाम उन्हें सूट करता है। डेरी बोलता है कि मिस्टर लैम्ब अगर अपनी टिन लेग को ट्राउजर्स से कवर कर लें तो कोई भी उस टिन लेग को नोटिस नहीं कर पाएगा। लेकिन डेरी अपना फेस तो कवर नहीं कर सकता था ना। मिस्टर लैम्ब कहते हैं कि दुनिया में और भी काफी चीजें हैं जो इंपॉर्टेंट हैं। लाइफ के अनुसार मिस्टर लैम्ब का एटीट्यूड काफी पॉजिटिव है। वो कहते हैं कि ब्यूटी सब्जेक्टिव यानी अलग-अलग लोगों के नजरिए पे डिपेंडेंट है और डेरी को ब्यूटी एंड द बीस्ट का एग्जाम्पल देते हैं। डेरी कहता है कि वो फेरी टेल्स में नहीं मानता। डेरी के अंदर बिटरनेस भरी हुई है। उसका फेस हमेशा ऐसा ही रहेगा। उसे उसकी मदर के सिवाय कोई किस नहीं करेगा और वो भी उसे उसके फेस के दूसरे साइड पर किस करती हैं। She only kisses Derry because she is his mother and she has to. Mister Lamb उसे कहते हैं कि उसे दुनिया की सारी ब्यूटीफुल चीजों को नोटिस करना चाहिए और अपनी फेस की इतनी चिंता नहीं करनी चाहिए। मिस्टर लैम्ब का ये आइडिया कि हमें उन सब की सोचनी चाहिए जो हमसे वर्स ऑफ हैं, डेरी इसे मॉक करता है, यानी इसका मजाक उड़ाता है। वो कहता है कि ये उसके फेस को चेंज थोड़ी कर सकता है।
डेरी एक इंसिडेंट के बारे में बताता है जो उसके साथ बस स्टॉप पे हुआ था। उसने दो विमेन को उसके चेहरे के बारे में बात करते हुए देखा। उनमें से एक ने बोला, look at that, that's a terrible thing, that's a face only a mother could love. ये बात डेरी के लिए क्रूअल और हर्टफुल थी। मिस्टर लैम ने डेरी को एडवाइस करा कि जो भी वो सुनता है उसे सब कुछ नहीं बिलीव करना चाहिए। डेरी ने इसके रिप्लाई में मिस्टर लैम को बोला कि वो उन्हें पेक्यूलियर समझता है। डेरी ने फिर आगे बोला कि वो गार्डन में इसलिए आया था क्योंकि उसे गार्डन पसंद आया था, उसे लोगों के पास रहना पसंद नहीं है। मिस्टर लैम ने फिर डेरी को एक स्टोरी बतानी शुरू करी। वो स्टोरी एक इंसान के बारे में थी जो मरने से डरता था। वो दुनिया की सारी चीजों से डरता था और इसकी वजह से उसने अपने आप को एक कमरे में बंद कर लिया। उस रूम में एक पिक्चर थी जो वॉल से उसके ऊपर गिर गई, जिसकी वजह से वो मर गया। इस स्टोरी से मिस्टर लैम डेरी को यह बताना चाहते थे कि हम अपने डर की वजह से अपने आप को हाइड नहीं कर सकते और ना ही हम सोसाइटी को छोड़ सकते हैं। हमें जिंदगी को हैप्पीनेस के साथ एंजॉय करना चाहिए। डेरी इस स्टोरी पे बहुत हंसने लगा। डेरी ने देखा कि मिस्टर लैम के घर की विंडोज पे कोई कर्टन्स नहीं है। मिस्टर लैम ने बोला कि उन्हें कर्टन्स नहीं पसंद क्योंकि वो चीजों को शट आउट कर देते हैं। उन्हें लाइट और डार्कनेस देखना पसंद है। वो विंड की साउंड्स को सुनना भी पसंद करते हैं। डेरी ने बोला कि उसे रेन की रूफ पे गिरने की आवाज बहुत पसंद है। डेरी को मिस्टर लैम ने बोला कि वो लॉस्ट नहीं है, उसके दिल में अभी भी एक सेंसिटिविटी है, लेकिन वो बिटरनेस की वजह से हिडन रखी हुई है। डेरी ने मिस्टर लैम को बोला कि उसकी फैमिली भी उसे पिटी दिखाती है। वो उसके फ्यूचर के बारे में सोचते हैं कि वो ऐसे फेस के साथ क्या कर पाएगा। उसकी फैमिली को लगता है कि उसके फेस की वजह से वो दुनिया में आसानी से नहीं जी पाएगा। मिस्टर लैम्ब उसे दिखाते हैं कि वो अपनी जिंदगी सबकी तरह जी सकता है और अगर वो चाहे, if he sets his mind to it, वो लोगों से बेटर भी हो सकता है। डेरी फिर मिस्टर लैम से पूछता है कि क्या मिस्टर लैम के पास दोस्त हैं। मिस्टर लैम इसका रिप्लाई देते हुए बोलते हैं कि सब लोग, डेरी इंक्लूडेड, उनके दोस्त हैं। डेरी इस बात से कंफ्यूज हो जाता है और मिस्टर लैम से पूछता है कि जब मिस्टर लैम उसका नाम भी नहीं जानते तो उसे अपना दोस्त कैसे कह सकते हैं।
मिस्टर लैम ने फिर बताया कि नेम्स कुछ सिग्निफाई या मीन नहीं करते। उनके लिए दोस्ती का यह मतलब नहीं है कि दो लोग एक दूसरे के बारे में सब कुछ जाने। डेरी मिस्टर लैम को अपना नाम बताता है, डेरिक। डेरी मिस्टर लैम को बोलता है कि उसे वो नाम पसंद नहीं है। वो अपने आप को डेरी के नाम से जानना चाहता था और चाहता था कि लोग भी उसे डेरी के नाम से ही जाने। डेरी मिस्टर लैम को बताता है कि वो कई लोगों को हेट करता है। मिस्टर लैम इसके रिप्लाई में बोलते हैं कि जो एसिड ने उसका फेस जलाया है उससे ज्यादा डेंजरस डेरी का हेटरेड है। डेरी मिस्टर लैम को उस इंसिडेंट के बारे में बताते हैं जब वो घर वापस आया था इस एसिड के एक्सीडेंट के बाद। उस दिन किसी ने बोला, He'd have been better in the hospital with others like him, जो डेरी ने सुन लिया था। मिस्टर लैम ने इस बात पे बोला कि what kind of a world would this be. Derry इस बात से अमेज होके पूछता है कि मिस्टर लैम्ब दुनिया के बारे में ये सब कैसे जानते हैं। मिस्टर लैम्ब इसके रिप्लाई में कहते हैं, by watching, listening, thinking. Mister Lamb Derry को बोलते हैं कि वो कभी भी उनके घर में आ सकता है, जो उनका है वो सबका है। डेरी मिस्टर लैम्ब को कहता है कि उसके दोस्त उसका चेहरा देखकर उससे दूर भाग जाते हैं। मिस्टर लैम्ब कहता है कि ये एक रिस्क है जो उसे लेना ही पड़ेगा। वो चाहते हैं कि डेरी समझे कि उसे अपनी बिटरनेस को पीछे छोड़ना पड़ेगा और अपने सेल्फ बिल्ट शेल से बाहर निकलना पड़ेगा अगर वो जिंदगी को पूरी तरह जीना चाहता है तो। डेरी मिस्टर लैम्ब से पूछता है कि वो टिन लेग के साथ सारे एप्पल्स को ट्री से नीचे कैसे लाएँगे। मिस्टर लैम्ब इसके रिप्लाई में बोलते हैं कि इतने सालों में उनको अपनी टिन लेग से डील करने की आदत हो चुकी है। डेरी कहता है कि वो उनकी मदद करने जरूर आता, लेकिन उसकी मदर उसे अब बाहर जाने नहीं देंगी। मिस्टर लैम्ब फिर कहते हैं कि ये डेरी की मदर नहीं है जो उसे बाहर नहीं जाने देंगी, बल्कि डेरी की खुद की हेजिटेशन, फियर और बिटरनेस है। डेरी कहता है कि उसका घर मिस्टर लैम्ब के घर से तीन माइल्स दूर है। मिस्टर लैम्ब डेरी को कहते हैं कि वो एक यंग बॉय है जो कुछ भी कर सकता है अगर वो चाहे तो। सबके हाथों में power of choosing what one wants रहती है। फिर मिस्टर लैम्ब कहते हैं कि डेरी के पास जिंदगी को फेस करने के गट्स नहीं हैं। उसका जला हुआ चेहरा एक एक्सक्यूज है।
डेरी इससे बहुत गुस्सा हो जाता है और फिर मिस्टर लैम्ब की टिन लेग का मजाक उड़ाता है। वो बोलता है कि वो कभी गार्डन में वापस जरूर आएगा। डेरी अपने घर पहुंच चुका था। वो अपनी मदर से लड़ रहा था क्योंकि वो मिस्टर लैम्ब के पास जाना चाहता था और उसकी मदर उसे जाने की परमिशन नहीं दे रही थी। वो बोल रही थी कि उन्हें काफी लोगों ने वॉर्न किया है कि मिस्टर लैम्ब एक एसेंट्रिक यानी स्ट्रेंज पर्सन है। डेरी उनके घर जाने के लिए इंसिस्ट करता है क्योंकि वो मिस्टर लैम्ब से बातें करना चाहता है about the things that truly matter to him, यानी जो चीजें उसके लिए जिंदगी में इंपॉर्टेंट थी। डेरी की मदर उसे घर रुकने के लिए बोलती हैं और फिर डेरी बोलता है कि वो घर में रुकने से नफरत करता है। उसकी मदर बिना रिएक्शन देते हुए बोलती हैं कि वो ऐसी चीजें तो बोलेगा ही because of his face. Derry फिर बोलता है कि वो अब अपने फेस के बारे में केयर नहीं करता। डेरी मिस्टर लैम्ब के गार्डन में भागते हुए पहुंचता है। मिस्टर लैम्ब वहां ग्राउंड पर गिरे हुए थे। ट्री से एप्पल्स निकालते वक्त उनकी लैडर स्लिप हो गई और वो ग्राउंड पर गिर गए। डेरी ने उन्हें उठाने की कोशिश करी लेकिन उससे कुछ हुआ नहीं। मिस्टर लैम्ब शायद मर चुके थे। डेरी रोने लगा। डेरी का इकलौता फ्रेंड उसने खो दिया था। Okay guys, so I hope आपको GrandAcad की स्पेशल Animated Summary से ये पूरा चैप्टर काफी अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं इस चैप्टर के कुछ keywords पे। So our first keyword is defiant. Defiant का मतलब होता है वो इंसान जो अथॉरिटी के ऑर्डर्स नहीं मानता। और second keyword is miserable. Miserable का मतलब होता है बहुत दुखी। Our third keyword is lamy. Chapter में मिस्टर लैम्ब का मजाक उड़ाते वक्त बच्चे उन्हें लेमी लैम्ब बोलते हैं। लेमी एक डेरोगेटरी निकनेम है जो लेम शब्द से आता है। The word lame is used to describe and insult someone who cannot walk properly, यानी कि ये वर्ड एक इंसल्ट है। Our fourth keyword is beast. Beast एक भारी भरकम और खतरनाक जानवर होता है। Our fifth keyword is not actually a word, वो एक इडियम है और ये चैप्टर में यूज किया गया है। The idiom is give me a hand.
इस इडियम का मतलब होता है to help another person. For example, अगर आपको किसी Class 12 English के चैप्टर में कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, Hey GrandAcad, give me a hand and help me with this question. And rest assured, we will help you. All right guys, so that brings us to the end of this chapter and I'm sure आपको ये चैप्टर अब काफी अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। आपकी प्रिपरेशन को और बेटर करने के लिए GrandAcad ने इस चैप्टर के नोट्स और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्क्रिप्शन में डाल दिए हैं। और हाँ, अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग करने के लिए आप इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट सेक्शन में लिखिए। जो भी तीन लोग इस क्वेश्चन का सबसे अच्छा आंसर देंगे, GrandAcad उन्हें पेटीएम पे स्पेशल कैश रिवॉर्ड और GrandAcad का स्पेशल मेरिट होल्डर सर्टिफिकेट प्रोवाइड करेगा। So yes, if you like the content, please subscribe to us on YouTube and follow our Instagram at grand dot acad. Okay, till next time, keep winning you champions.